हालो गाइज वेलकम बैग तो माई यूट्यूब चैनल नराइनी व्लॉक में कैसे आप सब लोग अच्छे होंगे हैल्दी होंगे और हैपी होंगे तो आज जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि मैं लेकर आई हूं सरोचनी नगर हॉल का वीडियो जो कि मैं काफी टाइम के ब तो इसकी वह जोगा यह जोगा यह एवाला वीडियो बना नहीं पारे थी मैं चाहतो होते हैं कि मैं जल्दी से जल्दी डालो आप लोगोके लिए पर मेरी तवेट खराब हो गई और मेरा गला भी बहुत ज्यादा खराब हुगा था पुरा बैट ब्या था मेरा गला तो इ सरोषणी नगर मार्केट के चीजों से भरा हुआ है चलिए फिर स्टार्ट करते हैं जल्दी से तो सबसे पहले मैं आपको दिखाँगी यह वाला टॉप यह आपने मेरे सरोषणी नगर मार्केट की वीडियो में भी देखा होगा और यह वाला टॉप मुझे पहुत इस तरव भी और इस तरव भी और नीचे से यह फ्लेयर में है और इसकी जो स्लीव्स है नीचे से यह फ्लेयर में है यह देखिये मैं आपको दिखा देती हूँ फ्लेयर में है यह और इसकी जो यह बाजू है स्लीव्स यह भी फुल स्लीव्स है और आगे से यह फ्लेयर में तो इसका जो डिजाइन है वो मुझे काफी अच्छा लगा इसको आप जीन्स के ऊपर कैरी कर सकते हैं बहुत ही प्रिटी लगता है तो यह था मेरा पहला टॉप अच्छा और जो दूसरा टॉप मैंने लिया है वो है यह वाला की काफी सिंपल सा है ज्यादा एकना कोई चटक इसको अच्छा टॉप नहीं है बहुत ही सिंपल सा है सिंपल में डिजाइन बना है एक हार्ट बना है तो मुझे काफी जादा पसंदाया बहुत ही सिंपल है इसको आप जीन के सांथ ट्राउजर के सांथ कर सकते हैं यह देखिए तो यह मैंने लिया और ये वाला जो टॉप यह मुझे मिला है 150 का वैसे तो वह तो तू हंडड में कह रहे थे पर मुझे उन्होंने जो है मैंने बार गेनिंग किया कि भाया नहीं प्लीज इसको थोड़ा सा कम कर दो इतने में तो मैं नहीं लूँगी तो उन्होंने जो बहुत मुश्किल से कम कर के 150 में यह माने और यह तो तू हंड्रेट का ही उन्होंने मुझे दिया मैंने यह उस दुकान से दूसरी दुकान से लिया था वहां पर उन्होंने आपको दिखाया था पहले लिखा हुआ था कि जए फिक्स प्राइस और लो बार गेनिंग नहीं की स्टॉप के लिए तो इसके लिए मुझे थे ल जादा पसंद आई यह देखिए और शॉप मुझे उसका नाम तो नहीं पता बट वह बहुत ही ज़्यादा फेमस है वो अंदर बहुत बड़ी है जैसे बहुत है कि एक्सपोर्ट का सारा जो सामान है जो माल एक्सपोर्ट का हो सारा मही पर आता हो और ऐसा हो नहीं सकता है क कि आप आप पर जाओ और वहां से कुछ भी लिए बिना बाहर निकल जाओ तो वहां पर जो है काफी जादा अच्छा आपको ड्रेस मिल जाएंगे टॉप मिल जाएंगे ट्राउसर चाहिए और फिर आप जम सूट ले सकते हैं जम सूट भी आपर काफी जादा अच्छे मैने ये वाला कलर लिया है और एक मैंने इसका डेहिर इसका देखिए मुझे काफी जादा पसंद आए बस इसको नीचे पर मैंने कुछ साल यह ँदकी तो इस तरीके से इसमें यह दे रखे है हुब तोप है। यह भी जो है काफी जाधा लंबा था कि उसको मुझे नीचे से आल्टर कराना पड़ा है तो यह दो राउजर लिये हैं और यह जब चूछा था कि इस पूछा था कि इतने का जब चुछा था कि इच प्रॉबईर का है बट मैंने उनसे काफी ज़्यादा रिक्वेस्ट केक्ट मैंने काई कि दो लूंगी तो फ्लीज इसको पोड़ा सा काम कर दीजे इतने में तो मैंने नहीं नहीं लूंगी चार सु रूपय का तो फिर वो पसंद आया नहीं को यह कैसे लेगा आप लोग वो अजय कोई टपोरी स्टाइल का है तो यह तो मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया यह देखिए कॉर्डर वाला है और आगे इसमें तरह के का डिसाइन बना हुआ है यह देखिए और नीचे से जो है आप इसको स्टाइल ऐ तो यह काफी जादा अच्छा लग रहा है बहुत ही डिफरेंट स्टाइल है तो यह मुझे मिला था यह था I think 300 का था बट मैंने उनसे बारगेनिंग करके यह उन्होंने मुझे दिया है 200 का तो यह 200 का मुझे मिला है टॉप ठीक है और उसके बाद मैंने ली है यह वाली ड्रे ग्रेस नहीं है बहुत सिंपल सी है इसको आप नॉर्मल डेली वे में भी यूज कर सकते हैं आप इस बीच बगार में अगर आप जाते हैं तो भी आप इसको प्हें के जा शकते हैं देखे इस इसको प्रिठी लगी है यह देखके इस तरह कि अ यह जो ड्रेस है यह मुझे मिली है त्री हंड़र्ड रुपीज की वैसे तो वो कहा रहे थे कि यह है 500 रुपीज की वो जो एक आती है यह सबजी वाली जो लेन आथे सबजी मंडी वाली उस लेन में जादा तर ड्रेस आपको मिल चाहेंगी कहीं अच्छी अच्छी डिजाइ कि आपको ड्रेस मिल जाएंगी तो उसी वाली लेन से जो है मैंने यह ली है 500 रुपीज की उन्हों ने मुझे बोले थी पर पार के निम करके उन्होंने मुझे त्री हंड़र्र रुपीज की दी है उसके बाद की है पलाजो का सेट एक तो मैंने आपको सरोजनी मार्केट व पलाजो का सेट मिल रहा था तो मैंने भी सोऑ से बाए किया है और वो था जो आपकी सब्सी मंढी वाली लेन है उसी लेन में आपको 270 रुपीज का पलाजो का सेट मिल जाएगा तो मैं आपको ये दिखाते हूँ, पहले तुम आपको पजामा दिखाते हूँ, उसका पलाजो इसका है पजामा, चीक है, और इसके साथ में है ये कुर्टा इसको आप डेली वेर में भी पहन सकते हैं और ये कलर में मुझे काफी जादा पसंद आया, पीच कलर का है ये तो गर्मी में जो है आप इसको होती अच्छे से इसको कैरी कर सकते हैं तो ये मुझे पढ़ा है 270 रुपी और उसके बाद मैंने लिया था ये सेट ये है जैसे आप नाइट सूट जिसको हो सकते हैं ये मुझे काफी जादा घ्यूट लगा इसलिए मैंने ले लिया इसमें बनी है किटी और चैका कप उनि-सके साथ में मैचिंग का है ये शोर्ट्र ये के साथ काफी जादा मैजआ धा मंवी था नए लिया और ये मुझे पढ़ा है इसके बाद है यह वाला टॉप यह देखिए यह काफी जादा मतलब मुझे पसंद आया यह यह देखिए नॉर्मल सा है यह क्रीम कलर है यह वाइट कलर है पता नहीं थोड़ा सा ट्रांस्पेरिंट है यह यह काफी जादा मुझे पसंद आया इसको आप ट्राउजर के ऊपर अगर आप कैली करेंगे तो ट्राउजर के साथ यह बहुत ही सुन्दा लगेगा यह टॉप यह दिखिए इसकी स्लीव है और रॉर्मल सा टॉप है और यह टॉप मुछे मिला था तो हन्डर्ड रूपी का इसमों बिल्कुल भी बार गेगे नहीं की तो यह मुझे अन्पे दिया था था तो हन्डर की इसके बाद इसके बाद मैंने ली है, ये सेंडिल, सेंडिल्स ट्रेम आपे काफी सुंदर सुंदर डिजाइन में मिल रही थी चाया, पील बाली ले लो चाया, फ्लैट ले लो, कैसी भी ले लो, चपल, सेंडिल्स, बहुत ही सुंदर सुंदर, बहुत ही प्यारा प्यारा डिजाइन था उ केखंडी में पसंद मैं पैनती नहीं मैं पैनती में हुँ मैं एक संडल ले लेली में पर 20 अपरीज है हुआ अभी मिन अघ司 देली वेर में पैनती हमा जैसे मैं और कि घाती हूं देलीन प्रिखा भ sweetness मैं गेह लेली है यह बहुत ही जादा comfortable है वैसे यह तो मैंने सरोजनी मार्केट से नहीं लेती यह मैंने मैं गई थी जब मॉल गई थी बतन स्कुआर मॉल तो यह मैंने उसके बाहर जो स्टॉल लगता है महां से मैंने लेती और यह मुझे काफी जादा पसंद आई यह मुझे पढ़ी थी वहा लगा हुआ है तो यह काफी जादा comfortable है यह मैंने वैसे सरोजनी मार्केट से बाई नहीं की थी तो अभी जो है मैंने यह वाली सेंडिली मुझे काफी जादा सुंदर लगी कौते जादा प्रिटी है फ्लोरल इसका डिजाइन है यह देखिए और यह जो है फ्लैटी है तो न दोमने जा रहे हो तब आप इसको पैन सकते है तो यह भी मुझे ओनली टू हंडर्ड रुपीज की ही पड़ी तो यह हो गई सेंडिल और इसके बाद यह कुछ पचामे है जो मैंने ले है यह मुझे ओनली वन फिट्टी रुपीज के मिले है तो आप इसको जैसे घर बगेर में पैन सकते हैं बहुती जादा कमपटेबल है बहुती जादा आपको अच्छा फील होगा इनको पैन के रिलाक्स फील होगा तो गर के लिए मैंने चाहिए यह वाले पजामे देगी मुझे ओनली वन फिट्टी रुपीज के मिले है यानि की एक जो पीस है वन फिट्टी मैं पजिए आपको दिखा दो इसके लियकंद में दिखा दूय मैंने लिया है यह यह जएा क्टे बहुती जादा इसमें काप़ी जदा चीजे एफशी जयसे इसमें पोटली है इसमें ड्रेगन aktराश है इसमें कोई है तो ये मुझे उन्होंने दिया है I think ये पीस था फाइव अनुट रुपीस का बड़ वो कम नहीं कर रहेते हैं बहुत मुश्किल पसंद आया तो मैंनों से का कि पीज भाईया थोड़ा कम कर लेजे तो उन्होंने जो है 500 का पीज था उन्होंने जो है मुझे I think 400 में ये पीज तिया इससे जादा नोंने का किसे जादा कमें नहीं कर पा हुगा तो 400 में जो है मुझे ये लाफिंग बुद्दा देखे इसके मैंने ली है एक्चली हम से जाने ही वाले थे सिरोजनी मार्केट से बहार निकल रहे थे तो वहां पर एक भाईया आय अधा वो पूरा टाइम नहीं दिखे जाने के ताइम हो ये जो है ये पीस लेकर रहे और ये मैं बहुत टाइम से मंगाना चारी थी ओन्लाइन ही मैंने मुझे देखा था बट काफी ज्यादा महेंगा मिल रहा था ये ऐंगा मिलें को आएवे थी घुरा को मिलेगा op यह श्यांट 350 के औराउंड आप आपको मिलेगा ऐउन्लाइन जाए थी शेयत अगर मैंने कि उन्हे पूचा कि यह कितने नंहीं कहा तो इक ही 200 रुपे का या बट दो सु रुपे में मैं लेना नहीं चाहरे थी क्योंकि इसमें क्या है कि अगर वैसी बच्चों वाला घर है अगर नुमने जरा सा भी तोड़ गया तो फिर ये दुक्सान हो जाएगा दो सु रुपे का तो मैंने का कि भाया पीस थोड़ा सा कम कर लीजे तो उन्होंने य है कि इसमें लाइट जबती है और ये बहुत ही ज्यादा सुन्दर लगता है ये पीज देखिए इसको आप ये पोल के आप इसको हैं भी कर सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे भी सजा के रख सकते हैं तो ये अटो ने मुझे दिया है 100 रुपीस का इसको मैं बंद कर देती है और इसके बाद मैंने लिया है ये ज्रीन कैच यह कापी सुन्दर है कलर जिसमें और भी थे पर नुचे ये वाला कलर ज्यादा पसंद आया तो यह आई थिंक 350 का था और उन्हें कम करने के लिए बोला तो उन्होंने मुझे दिया है 200 रुपीस में इसे जादा कम नहीं कर पाऊंगा तो आप इसको दोसों में दे लिए तो फिर मैंने इसको 200 में बाई कर लिया एक तरस ते ज्यादा बड़ा पीस था वह थिंक 450 का था बट्न जो अतना बड़ा नहीं चाहिए था यह वाला मेरे लिए बिल्कुल पर्पेक्ट है यह मैंने लिया और यह उन्होंने म अजिए काफी जया लगा सब्सक्राइब दोगए जैसे कि आपने मेरी वाला बन टेखा होगा जो मैं अपनी डी और जीजु के आ जा रही ती उसमेने यही बाहा टॉप पहना है समर्स के लिए काफी जादा अच्छा है कॉलर स्टाइल में है और अजै और यह काफी जो मैंने खरीदी तो आप मुझे प्लीज बताइए कि मेरा ये जो व्लॉग है या तो कैसा लगा और जितनी भी मैंने चीजे खरीदी है चाहे वो शोपीस हो ड्रेस हो टॉप हो या फुट्वेर हो उसमें से आपको कौन सी चीज सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और मैं क्य मैं को हमन्cium को क्या इस तरह का ब्लॉग मैंने फर्स ताइम बनाया है जाए वो आके मैं आपको इसे भी जादा अच्छी वीडियो बना पैस में बना तो प्रीज मुझे इसली कहा बना यहें करते में अव्लों और अगर मेरे चैनल पर नई है तो अबने मेरे चैनल को लाइक करें आँ क्यों कि दादभ तो मैं और क्या कह सकती हूं अपने की जो अद्पी रहे हैंपी रहे तो आप दी रहे हैंँ आप झाल